ओम शान्ती 15 दिसंबर 2022 के इश्वरिय महवाक्य पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स बाबा ने कहा तुम्हें लौकिक संबंधियों से भी तोड निभाना है आज नहीं तो कल उन्हों की बुद्धी में जरूर बैठेगा युगल को भी ज्यान में लाना है एक दो को सावधान कर उन्नती को पाते रहो जब तक करमातीत अवस्था नहीं हुई है तब तक पुरुशार्थ करते रहना है यहां मैजोरिटी माताओं की है बाप ने ज्यान का कलश भी माताओं के सिर पर रखा है तुम्हें इन शक्तियों का मान बढ़ाना है कभी ये अभी मान ना आए कि हम होश्यार है फिर बाबा ने कहा तुम्हें भविश्य के लिए इतना जमा करना है जो आधा कल्प चल सके यह मिलकित आदी अब खत्म हो जाने वाली है सब कुछ बाब पर बली हार कर दो तो उनका फल 21 जन्म के लिए मिल जाएगा बाब के बने हो तो ट्रस्टी होकर संभालो हर बात में डारेक्शन लेनी है यह करू या ना करू बाब तो हरे की अवस्था अनुसार ही राये देंगे अगर कोई को धारना नहीं होती तो बाब को याद करो याद तो सहज है ना जिस बाब से स्वर्ग का वर्षा मिलता है तुम उस बाब को कैसे भूल जाते हो और लास्ट में बाबा ने कहा ऐसा साजन जो श्रिंगार कराए महरानी बनाते हैं उनको भी भूल जाते हो अभी तुमको माया पर जीत पाकर जगत जीत बनना है ड्रामा के पट्टे पर मजबूत रहना है जो कुछ होता है वे सब ड्रामा में नूद है इसमें नाराज होने की कोई बात नहीं और अब सुनते हैं महवाकियों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे तुम्हें लोकिक अलोकिक परिवार से तोड निभाना है लेकिन किसी में भी मोह नहीं रखना है मोह जीत बनना है प्रश्न कयामत का समय है इसलिए बाप की कौन सी स्रेष्ठ मत सबको सुनाते रहो उतर बाप की स्रेष्ठ मत सुनाओ कि कयामत के पहले अपने पापों का हिसाब किताब जुक्तु कर लो अपना भविश्य स्रेष्ठ बनाने के लिए बाप पर पूरा पूरा बलिहार जाओ कयामत के पहले ज्ञान और योग से मुक्ती जीवन मुक्ती का वर्सा ले लो सारा पुरुशार्थ अभी ही करना है बाप पर सब कुछ बलिहार करेंगे तो 21 जनम के लिए मिल जाएगा बाप का बनकर हर कदम पर डारेक्शन लेते रहो ओम शान्ती बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं अभी तुमको तीन बाप से तोड निभाना है भक्ती मार्ग में दो बाप से तोड निभाना होता है जब सत्युग में हो तो एक बाप से तोड निभाना होता है तोड भी निभाना होता है इसलिए बाप कहते हैं लौकिक कुटुम्ब परिवार से भी तोड निभाना है अंत तक कोई लौकिक संबंधी को चिठी लिखते हो तो वाया पोस्ट ओफिस आती है यहां भी बेहद के बाप को चिठी लिखते हो शिव बाबा केर ओफ ब्रह्मा इन बातों को सिवाए तुम्हारे और कोई नहीं समझते यहां कोई नया आदमी आकर बैठे और बाबा कहे तुमको तीन बाप हैं तो समझ न सके एक है लौकिक बाप दूसरा यह संगम युगी अलौकिक बाप और तीसरा पार लौकिक बाप तो सबका है ही भक्ती मार्ग में भी है तो अभी भी है यह कोई जानते नहीं सिर्फ उनका गायन पूजन करते हैं तुम बच्चे तीनों ही बाप की जीवन कहानी जानते हो कितनी बातें समझानी पड़ती हैं सत्यूग में सब सद्गती में है सुखी ही सुखी है सभी सुख धाम शानती धाम में है रावन राज्ये में सभी दुखी है देवताएं वाम मार्ग में जाते हैं तो गिरने लग पड़ते हैं दिखलाते हैं सोने की द्वारी का पानी के नीचे चली गई यह चक्र फिड़ता रहता है, नई उपर में आएगी तो पुरानी फिर नीचे चली जाएगी, फिर सत्युग नीचे चला जाएगा, तो कल्युग उपर आजाएगा, फिर सत्युग उपर कब आएगा, पांच हजार वर्ष बाद, बच्चों की बुद्धी में यह सारा नौल इस तो सहज है, सिर्फ योग की मेहनत करनी पड़ती है, कोई जासी याद करते हैं, कोई थोड़ा याद करते हैं, तो मात पिता बच्चों को समझाते हैं, लौकिक संबंधियों से भी तोड निभाना है, आज नहीं तो कल उन्हों की भी बुद्धी में बैठेगा, देखें एक बाप को याद करना है, कोई भी साधू संथ गुरु आदी को याद नहीं करना है, याद चितन्य को भी करते हैं, तो जड को भी करते हैं, सत्युग में कोई में भी मोह नहीं रहता, वहां मोह जीत रहते हैं, यहां सब में मोह रहता है, फर्क है न, ड्रामा में हर एक समझाते हैं क्योंकि बाप ही नौलेजफुल है है यह भी बाप वह भी बाप वह भी क्रियेटर यह भी क्रियेटर ग्रह्मा दवारा क्रियेट करते हैं अडोप्ट करते हैं अडोप्ट करना अर्थात अपना बनाना शुद्र धर्म वाले जिनका बहुत जन्मों के भी अंत का जन्म है उनको बाप अडोप्ट करते हैं। तुम बच्चे बाप को जान गए हो और बाप दवारा स्रिष्टी चक्र को भी जान गए हो। जन्म है जरूर अडोप्ट करेंगे। यह भी तुम जानते हो अडोप्ट उनको करेंगे जिनको कल्प पहले किया है। सुख धाम और शानती धाम को याद करना बहुत सहज है। परन्तु बड़ी विशाल बुद्धी चाहिए। छोटे बच्चे समझ नहीं सकेंगे। यह सिर्फ बाबा बाबा कहेंगे और कोई के पास जाएंगे नहीं। यहां तो सब हैं गुप्त बातें। समझ भी हैं। बुद्धी को ताकत मिलती हैं। ताकत मिलने से सोने के बन जाते हैं। कोई कमजोर होते हैं तो उनको सोने का सोलुशन पिलाते हैं। सोने का पानी भी बनाते हैं। यहां तो तुमको रुहानी नौलेज मिल रही है। यह नौलेज ही इनकम है। नौलेज तो सबको एक ही मिलती है। फिर जो पुरुशार्थ करें। इसमें मुझने व घबराने क कोई बात नहीं सर्फ बाबा का बनना है बाप के वर्से को याद करना है सारा दिन तो निरंतर याद कर नहीं सकेंगे धंदा अधी भी करना है कोई को तो धंदा अधी भी नहीं है, फिर भी याद नहीं कर सकते, जब तक करमातीत अवस्था नहीं हुई है, पुरुशार्त करते रहना है, वे वायू मंडल दिखाई पड़ेगा, समझेंगे अभी समय नजदीक आता जाता है, जब बहुत दुख आएगा, तो फिर भगवान को याद करते रहेंग मौत सामने दिखाई पड़ेगा, तुम्हारे में भी सबको अपनी अवस्था का मालूम पड़ जाएगा, कि हमारी कमाई कम है, योग होगा तो आत्मा से खाद निकलती जाएगी, फिर बाबा भी बुद्धी का ताला धिला करेंगे, मनुष्य बिमारी में इश्वर को याद कराते हैं, राम कहो, राम कहो, बाप भी कहते हैं, बाप और वर्से को याद करते रहो, एक दो को सावधान कर, उन्नती को पाना है, ऐसे नहीं पुरुष्य चले, इस्त्री को ना चलाए, यह जोड़ा है हाफ पाटनर का, परन्तु आजकल हाफ पाटनर भी समझ से नह हैं, कोई-कोई इज्जत रखते हैं, नहीं तो आजकल बच्चे ऐसे निकल पड़े हैं, जो बाप की मिलकियत को उड़ा देते हैं, मा को पुछते भी नहीं, वहां तो ये सब बाते होती नहीं, कभी दुख नहीं होता, यहां पहले-पहले दुख ही मिलता है, सगाई की और लगी काम कटारी, देवियों को तलवार आधी दिखाते हैं, वास्तों में यह हैं ग्यान के अलंकार, स्वदर्शन चक्र भी देवताओं को नहीं है, यह तुम ब्रह्मनों को है, गदा भी तुम्हारी निशानी है, ग्यान की गदा से तुम माया पर जीत पाते हो, बाकि वह यहां ऐसी चीजों की दरकार नहीं रहती, वहां बड़ी मोज से रहते हैं, तपश्या करने की भी दरकार नहीं, वह तो तपश्या का फल है, सुक्षम वतन में हैं फरिस्से, वह हैं फरिस्सों की दुनिया, यहां फरिस्से नहीं रहते, देवताओं को देवता कहेंगे, व वहे हैं फरिष्से और यहां है मनुष्य, सभी का अलग-अलग सेक्शन है, सत्युग में देवताईं राज्य करते हैं, वहे हैं टौकी दुनिया, सुक्षम वतन में हैं मुवी दुनिया, दुनिया भी तीन है, मूल वतन, सुक्षम वतन और स्थुल वतन, तीन लोग कहते हैं तुम्हारी बुद्धी में यह प्रेक्टिकल में हैं, मनुष्य तो सुनी सुनाई पर चलते हैं, तुम अच्छी रिती जानते हो कि यह दुनिया का चक्र कैसे फिरता है, तीनों लोकों को जानते हो, सिवाए बाप के आधी मध्य अंत का राज कोई बता नहीं सकते, कोई भी त्रिकाल दर्शी है नहीं, यह थोड़े ही कोई जानते हैं कि मूल वतन में आत्माई कहां कैसे रहती हैं, तुम जानते हो, वहां आत्माउं का जाड़ हैं, वहां से नंबरवार आते हैं, हम सब आत्माई बच्चे शुव बाबा की माला हैं, जैसे सिजरा बनाते हैं, क्रि सापक कौन है और सभी धर्म सापन करने वाले का हिसाब किताब निकालते हैं देवी देवता धर्म किसने सपन किया यह किसको पता नहीं है बाप बैट समझाते हैं जराइट है नहीं कि हमको देह अभिमान आ जाए हम होश्यार है नहीं फिर भी मान रखना है माता का नाम ही है ब्रह्मा कुमारी विश्व विद्याले ग्यान का कलश माताओं के सिर्पर रखते हैं वे तीखी है सरस्वती के हाथ में सितार दी है श्रीक्रिश्न और सरस्वती के कनेक्शन का भी पता नहीं है सरस्वती ब्रह्मा की बेटी है यह भी किसको मुश्किल पता होगा हर एक बात अच्छी रिती समझाई जाती है बाप ने समझाया है इस ज्ञान योग के सिवाए कोई भी मुक्ती जीवन मुक्ती पा नहीं सकते और सब तो यह पढ़ेंगे भी नहीं हर एक को अपना हिसाब किताब जुक्तु करना है पाप का दंड तो मिलता ही है दुनिया वाले यह नहीं समझे कि अब कयामत का समय है तुम्हारा सब पापों का हिसाब किताब जुक्तु होता है भविश्य के लिए इतना जमा करना है जो आधा कल्प चल सके, सारा पुरुशार्थ अभी करना है, बाप कहते हैं सब कुछ बलिहार कर दो, उनका फल 21 जनम के लिए मिल जाएगा, गरीब जट सौधा कर सकते हैं, जिनके पास लाख करोड हैं, बुद्धी में बैठ न सके, बाप कुछ लेते नही हैं, कहते हैं तुम ट्रस्टी होकर संभालो, श्रीमत पर तुम चलो, मैं तो जीता हूँ, कोई जीते जी भी ट्रस्ट में देते हैं, समझ से हैं अचानक मर जाऊं, तो जगडा पड़ जाएगा, बाबा भी जीते जी बैठा है, कहते हैं बाप का बन डारेक्शन लो, यह कर वन ना करूं, बाबा राये देंगे, भले यह करो, हर एक की अवस्था पर मदार है, कोई विल भी कर लेते हैं, मोह भी बहुतों में हैं, जो अपने पाउँ पर होगा, उनको भी दे देंगे, बाप के पास कोई चालाक भी हैं, बच्चों को बाठ कर, बाकी अपने लिए र करते हैं, यह तो बेहद का बाप है, हर एक बच्चे को जानते हैं, ड्रामा को भी जानते हैं, समझते हैं इसमें पैसे की दरकार नहीं है, उस मिलेटरी पर गवर्मेंट का बहुत खर्चा होता है, तुम्हारा खर्चा कुछ भी नहीं, रात दिन का फर्क है, तुम जानते ह ये सारी मिलकित आदी खत्म हो जाने वाली है हमको धरनी ही नई सतो प्रधान चाहिए अभी तो तमो प्रधान है लक्ष्मी का अहवान करते हैं तो सारे घर की सफाई करते हैं शुद्ध घर में देवी आए बाबा ने समझाया है देवताएं इस धर्ती पर पैर नहीं रखते वे सिर्फ साक्षातकार कराते हैं साक्षातकार में पैर थोड़े ही धर्नी पर होते हैं मीरा भी ध्यान में देखती थी यहां कोई देवता आ ने सके देवताएं सत्युग में होते हैं कलियुग में फिर उनके अगेस्ट है, देवताओं और असुरों की लडाई है नहीं, वास्तों में यह है माया से लडाई, योग बल से माया पर जीत पहनाने वाला सर्व का सद्गती दाता एक बाप है, पहले पहले है ही रुद्र माला, वहां इस माला को कोई जानते ही नहीं, तुम संगम युग पर ही जानते हो कि ब्राह्मनों की माला तो बन न सके, पीछे है फिर विष्णू की माला, ये सब हैं डिटेल की बाते, कोई कहते हैं हमें धारना नहीं होती है, अच्छा कोई हर्जा नहीं है, बाप को याद करना तो सहज है न, तुम बाप को कैसे भूल जिस बाप से स्वर्ग का वर्षा मिलता है, जबर्दस्त आमदनी है, फिर भी माया बुद्धी का योग हटा देती है, साजन जो श्रिंगार कराए महरानी बनाते हैं, ऐसे साजन को भूल जाते हो, आधा कल्प माया का राज्ये चलता है, अभी तुम माया पर जीत पाकर ऐसे चलती है, तुम आधी से अंत तक जानते हो, नाटक देख कर आते हैं, उसमें मालूम पढ़ता है, पिछाडी में अब यह सीन होगी, इसमें ऐसे नहीं है, तुम जानते हो सेकिंड बाइस सेकिंड जो चलता है, सो ड्रामा, ड्रामा के पट्टे पर मजबूत रहना है, जो कुछ हो जाता ड्रामा, नाराज होने की कोई बात नहीं, कोई ने शरीर छोड़ा, उनको जाए अपना पार्ट बजाना है, एक शरीर छोड दूसरा लिया, तुम्हारी बुद्धी में ये स्वदर्शन चक्र फिरते रहना चाहिए, तुमको शंक ध्वनी करनी हैं, बाप का परीचे देना है, हाथ में चित्र हो कि ये लक्ष्मि नारेन भारत के मालिक थे, अभी कलियुग है, फिर बाप आया है राज्य भाग्य देने, हम ब्रह्मा कुमार कुमारी पढ़ रहे हैं, दादे से वडसा ले रहे हैं, तुमको भी लेना हो, तो लो, ये है तुम निमंत्रन, फिर बहुत आयेंगे, व्रिधी होती जाएगी, शिवज्यन्ती पर भी अच्छा ही आवाज होगा, अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप ददा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप ददा को, नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, और अभी धार्ना के लिए मुख्ये सार, पहली पोइंट, ड्रामा के पट्टे पर मजबूत रहना है, किसी भी बात में नाराज नहीं होना है, सदा राजी रहना है, एक दो को सावधान कर उन्नती को पाना है, धंदा अधी करते भी बाप की याद में रहने का पुरुशार्थ करना है, वर्दान, सुख स्वरूप बन, सबको सुख देने वाले मास्टर सुख दाता भव, संगम युगी ब्रहमन, अर्थात, दुख का नाम निशान नहीं, क्योंकि सुख दाता के बच्चे मास्टर सुख दाता हूँ, जो मास्टर सुख दाता सुख स्वरूप हैं, वे स्वियम दुख में कैसे आ सकते हैं, बुद्धी से दुख धाम का किनारा कर लिया, वे स्वियम तो सुख स्वरूप रहते ही हैं, लेकिन औरों को भी सदा सुख देते हैं, जैसे बाप हर आत्मा को सदा सुख देते हैं, ऐसे जो बाप का कारिय, वो बच्चों का कारिय कोई दुख दे रहा है, तो भी आप दुख नहीं दे सकते, आपका स्लोगन है, ना दु स्लोगन हर्शित और गंभीर बनने के बैलेंस को धारण कर एक रस स्थिती में सित्र हो। कर एक रस स्थिती में सित्र हो।